प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम class10 के 10 मोस्ट important बहुविकल्पीय प्रश्नों को पढ़ेंगे, क्योंकि बोर्ड में लगातार पूछे जा रहे हैं। अगर आप बोर्ड के exam दे रहे हैं तो इन प्रश्नों को ज़रूर पढ़ें। अगर इन 10 प्रश्नों को आप पढ़ लेंगे तो बोर्ड exam में आप 70 में 70 ला देंगे, 70 में आप 70 ला देंगे। हमें विश्वास है, किसी में हिम्मत नहीं है कि आपको कम नंबर दे देंगे। बस आपको इन 10 प्रश्नों को बिल्कुल रट लेना है, क्योंकि सन 2005 से सन 2019 तक लगातार इन प्रश्नों को पूछा जा रहा है। इन प्रश्नों को हम किताब से कई जगह से खोज कर लाए हैं, हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, हमारी वीडियो को स-, प्यार से सब्सक्राइब कर देना और लाइक कर देना। तो चलिए आते हैं अपने important टॉपिक पर। देखिए, ये जो बोर्ड में exam में आ रहे हैं सारे क्वेश्चन, ये बहुत सब बहुत महत्वपूर्ण है, सब डायमंड प्रश्न है। देखिए क्या है, डायमंड प्रश्न है, हीरा है सब। तो 100% गारंटी है, 4 अप्रैल को आप 90% पार जाएंगे। 90% के पार, देखिए 90% के पार इस बार आपको पाना है, है ना। तो इसको देख लो, नहीं तो पछताओगे फिर। सारे क्वेश्चन को हम रट, हमें रट लेना है। तो प्रश्न पहला है, कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है, किसके लिए अधिकतम होगा? बैगनी रंग के लिए। बैगनी रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है, तो इसको रट लीजिए। प्रश्न 2 है, आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। ये देखिए, नीला दिखाई देता है आकाश का रंग, तो परावर्तन के कारण। दूसरा इसका ऑप्शन है अपवर्तन कारण, तीसरा है प्रकीर्णन कारण, तो प्रकीर्णन कारण होगा। प्रकीर्णन के कारण ये आपका आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। तीसरा क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब में फिलामेंट होता है, टंगस्टन हो गए, टंगस्टन धातु का फिलामेंट बना होता है जो बिजली के बल्ब के अंदर लगा होता है फिलामेंट, तो टंगस्टन धातु बना, का बना होता है। एक क्वेश्चन बहुत आया हुआ, कंपटीशन भी बहुत आता है क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन है, स्वस्थ आंख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है 15 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर। तो इसमें होगा 25 सेंटीमीटर, ये आपका होगा 25 सेंटीमीटर स्वस्थ आंख के लिए न्यूनतम दूरी है, अर्थात हमें 25 सेंटीमीटर पर रख करके किसी किताब को पढ़ना चाहिए। तो पांचवा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन देखिए, पांचवा क्वेश्चन है, एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नेम होगा।
एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम होगा। तो पहला है एथनोइक अम्ल, दूसरा है मेथनोइक अम्ल, तीसरा है पेपनोइक अम्ल, चौथा है एथेनॉल। तो इसमें होगा एथनोइक अम्ल। एक क्वेश्चन सही होगा, ये आंसर, ये आंसर आपका सही होगा, एथनोइक अम्ल। एसिटिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या है? Ethanoic acid. छठा क्वेश्चन है, प्राकृतिक गैस का प्रमुख अवयव है मेथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन। तो इसमें होगा मेथेन। रट लीजिए इसको, बिल्कुल दिमाग में घुसा लीजिए, घुसा लेना है दिमाग में इसको सबको। प्रश्न सात है, लिथियम विकर्ण संबंध दर्शाता है। पहला है सोडियम के साथ, पोटेशियम के साथ, एल्युमिनियम के साथ, मैग्नीशियम के साथ। तो इसमें क्या, कौन सा आंसर सही होगा? एन ए, सोडियम के साथ। सोडियम के साथ लिथियम विकर्णी संबंध डायागोनल रिलेशनशिप दिखाता है। अगला प्रश्न आठ है, ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करने वाली गैस है। Very important, very important question है, बहुत पूछा जाता है, very important, very important question है। ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करने वाली गैस है S O two, N two, chlorofluorocarbon और नाइट्रिक ऑक्साइड। तो इसमें होगा chlorofluorocarbon, C F C, chlorofluorocarbon जिसको कहते हैं। ये ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है। प्रश्न नौ है, एल पी जी का प्रमुख घटक है। एल पी जी का फुल फॉर्म है liquefied petroleum gas, liquefied petroleum gas. तो एल पी जी का प्रमुख घटक कौन सा है? कौन सा है? मेथेन आपका होगा। ए, एक आंसर सही है। प्रश्न दस है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि बहिःस्रावी तथा अंतःस्रावी दोनों हैं? तो पहला आंसर है पिट्यूटरी, दूसरा आंसर है थाइमस, तीसरा है थायराइड ग्रंथि, चौथा है अग्न्याशय ग्रंथि। तो इसमें कौन सा होगा प्यारे बच्चों? इसमें उत्तर होगा पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसको मास्टर ग्लैंड भी कहा गया है, मस्तिष्क में होती है प्यारे बच्चों ये। तो चलिए हम अब अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।